10 maths में एक्सरसाइज 3.3 का pair of linear equation in variable two variables. Question 2 क्या कह रहा है? क्वेश्चन 2 कह रहा है from the pair of linear equation in the following problem and find the solution in they exist by the elimination methods. Elimination method से इस सारे प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करना है। मैंने वन बाय वन लिखा है, पहले मैं वन देख लेता हूँ, फिर ABCD करके देख लेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन फर्स्ट, क्वेश्चन सेकंड में फर्स्ट प्रॉब्लम क्या कह रहा है? क्वेश्चन फर्स्ट प्रॉब्लम कह रहा है, देखिए, if we add one to the numerator and subtract one from the denominator, a fraction reduced to 1, it's become 1 by 2 if we only add 1 to the denominator. What is a fraction? Fraction कैसा होता है? एक डिनोमिनेटर होता है ऊपर और नीचे डिनोमिनेटर होता है। तो fraction, suppose let's fraction is x by y मान लेते हैं, ठीक है। ये फ्रैक्शन मान लिया मैंने, ठीक है। तो इसमें ये नॉमिनेटर हो गया और ये डिनोमिनेटर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन में कह रहा है we add 1 in numerator, numerator में ऐड कर दिया, and subtract 1 from the denominator, denominator में सब्सट्रैक्ट कर दिया, तो होता क्या है, ये हो जाता है 1, ठीक है। अब इसको पहले सॉल्व कर लेते हैं, फिर आधे करेंगे, ठीक है। इसको अगर सॉल्व करते हैं तो ये हो गया x plus 1 equal to y minus 1, ठीक है। तो इसको इस तरफ ले आते हैं और इसको इस तरफ ले आते हैं, तो x minus y equal to minus 1 minus 1, तो x minus 1 y equal to minus 2 हो जाएगा, ठीक है। ये इक्वेशन मान लेते हैं, ठीक है। अब को ये हो गया हाफ क्वेश्चन, ठीक है। हाफ क्वेश्चन क्या कह रहा है, if it becomes 1 by 2 if we add only किसमें ऐड करना, 1 टू the denominator, x बटे y लिख लेते हैं। अगर डिनोमिनेटर में प्लस 1 करते हैं तो ये हो जाता है 1 बाय 2, ठीक है। ये क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये हो जाएगा 2x equal to y plus 1, cross multiplication, तो 2x minus y equal to 1, ठीक है। ये हो गया इक्वेशन 2, ठीक है। क्वेश्चन समझ में आ गया, क्वेश्चन जो करा हमने लिख लिया है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, एलिमिनेशन मेथड से इसको सॉल्व करते हैं। एलिमिनेशन मेथड में क्या है, एलिमिनेट करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे y है और यहाँ पे y है, ठीक है। तो दोनों को मल्टीप्लाई करने की हमने जरूरत नहीं है, तो यहाँ पे क्या करें, इक्वेशन 1 में से क्या करेंगे, माइनस करेंगे इक्वेशन 2, ठीक है। तो x minus y equal to minus 2 2x minus y equal to 1, minus करेंगे, ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा x और ये हो माइनस 2x, तो ये माइनस x हो जाएगा, ठीक है। ये माइनस 1 है और माइनस 2 है तो ये माइनस 3 हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो x की value x equal to 3 हो गया। X value पता चल गया आपको 3 है, तो y की वैल्यू निकाल लेते हैं, पुट कर लेते हैं यहाँ पे, put the value x in, किस में करना है, इक्वेशन 1 में, ठीक है। तो x minus y equal to minus 2, ठीक है। तो x की वैल्यू 3 है, minus y equal to minus 2, तो minus y equal to minus 2 minus 3, तो minus y equal to minus 5 minus minus plus y equal to 5 आ गया। तो फ्रैक्शन क्या हुआ, fraction is x y y, यही फ्रैक्शन है। तो x का वैल्यू है 3 और y की वैल्यू 5 है, ये हो गया आंसर, ठीक है। समझ में आ गया आपको? चलिए समझ में आ गया तो थम्स अप प्रेस कर दीजिए और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। क्वेश्चन 2 क्या कह रहा है, 5 years ago Noori was thrice as the old as Sonu, 10 years later Noori will the twice old as Sonu, ठीक है। तो नूरी का और सोनू का एज फाइंड करना है, ठीक है। Let's Noori was या नूरी is, as लिख दीजिए सिंपल, तो x years and Sonu y years, ठीक है। अब चलिए क्वेश्चन, फ्रॉम क्वेश्चन क्या है, 5 years ago, 5 years ago पहले की है बात कर रहे हैं हम, एगो में तो x minus 5 हो जाएगा equal to y minus 5 कर दिया हमने। अब कह रहा है क्वेश्चन में Noori was thrice, Noori thrice था, 3 गुना था, किससे, सोनू से, सोनू से 3 गुना था, है पहले से ही है, तो अब क्या करेंगे, 3 गुना इसको कर देंगे तो ये बराबर हो जाएगा, 3 गुना हम इसको कर दिया और अब बराबर हो गया, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो x minus 5 equal to 3y minus 15, इसको इस तरफ ले आते हैं, इसको इस तरफ ले आते हैं, तो x minus 3y equal to minus 15 minus plus 5, तो x minus 3y equal to minus 10, ठीक है। ये हो गया x minus 3y equal to minus 10 equation 1, ठीक है। ये 5 ईयर एगो का बन गया। अब यहाँ क्या कह रहा है, 10 इयर्स years later, तो x plus 10 equal to y plus 10। अब इक्वल अभी तो है नहीं, क्योंकि अब इक्वल क्या कर रहा है 10 से बाद, ये मैंने बाद का लिख दिया। नूरी will be twice, ये ट्वाइस है अभी, अब इसको इक्वल टू करने के लिए इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा, सोनू का ट्वाइस से मल्टीप्लाई कर दिया, अब इक्वल हो गया। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, x plus 10 equal to 2y plus 20, 2y को इधर कर लीजिए और 10 को इस तरफ कर लीजिए, तो x minus 2y equal to 20 minus 10, तो x minus 2y equal to 10। ठीक है, इक्वेशन 1 बन गया और इक्वेशन 2 बन गया। अब एलिमिनेशन मेथड से क्या करेंगे हम, इसको एक को एलिमिनेट करेंगे, तो एक को एलिमिनेट करें तो सिंपल यहाँ x और यहाँ x है, दोनों के माइनस कर लीजिए। तो इक्वेशन को एलिमिनेट करते हैं, इक्वेशन 1 माइनस इक्वेशन 2 यहाँ कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा x minus 3y equal to 10, minus 10 है, ठीक है, और x minus 2y equal to 10। अब हम करते हैं माइनस, ये हो गया माइनस, ये माइनस है तो प्लस, ये प्लस है तो यहाँ माइनस, ठीक है, ये दोनों एलिमिनेट हो गया, एलिमिनेट। ये माइनस है और ये प्लस है, 3y और plus 2y equal to minus y equal to minus 10 और माइनस 10, ये माइनस 20, ठीक है, माइनस 20, तो यह हो जाएगा माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो y equal to 20, ठीक है, y की वैल्यू निकल गया। अब x, Sonu का एज निकल गया, तो अब हम नूरी का एज निकाल लेते हैं। नूरी का एज निकालने के लिए क्या करेंगे हम, इसको पुट कर देंगे, किस में पुट करेंगे, किसी भी एक इक्वेशन में, पुट इक्वेशन 1 से, ठीक है, ये हो जाएगा x minus 3y equal to minus 10 दिया हुआ है, ठीक है, इक्वेशन 1 से y की वैल्यू क्या है, x minus 3 को मल्टीप्लाई करेंगे 20 से, तो ये हो जाएगा 60, 20 या 60 इक्वल टू माइनस 10, ये हो जाएगा इस तरफ जाएगा तो ये हो जाएगा x equal to minus 10 और प्लस 60, ये हो जाएगा x equal to 50, ठीक है। तो नूरी का एज कितना था, 50 साल था, ठीक है, समझ में आ गया आपको। तो ये नूरी है 50 ईयर्स ओल्ड ईयर्स और ये सोनू है 20 ईयर्स ओल्ड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 देख लेते हैं। Third, reversing as the order of the digit, ठीक है, तो नंबर दिया हुआ है तो फाइंड the number कह रहा है, तो यहाँ पे शुरू करते हैं सॉल्यूशन। Let's क्या करते हैं, let's digit Digits in the units place and 10 place, tens place be x and y। ठीक है, x1 y हो गया, तो नंबर क्या होगा, इसलिए नंबर क्या होगा, number is equal to 10 y plus x। ठीक है, ये नंबर हो गया। अब क्वेश्चन से क्या करें, सम ऑफ the digit, दो डिजिट को अगर ऐड करते हैं x plus y equal to 9, equation 1। दूसरा इक्वेशन बन रहा है also 9 times this number, 9 times करेंगे this number को, किस इस नंबर को 10 प्लस y plus x, इसको 9 टाइम्स करेंगे, किसके बराबर हो जाएगा, 2 टाइम्स किसके, रिवर्सिंग में रिवर्स हो जाएगा, तो इसको रिवर्स कर दिया, डिजिट को रिवर्स कर दिया, इसके बराबर हो जाएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है, तो अब इसको सॉल्व कर लीजिए। ये हो जाएगा 90y plus 9x, जो क्वेश्चन था हमने लिख लिया और उसको हम सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, तो 9 into 10 90y और 9 into 9x equal to 2 into 10, ये हो जाएगा 20x plus 2y। ठीक है, अब इस सबको इस तरफ ले आते हैं, जब इस तरफ लाएंगे तो 90y plus 9x minus 20x minus 2y equal to 0। तो 90y में से 2y जाएगा तो ये हो जाएगा 88y। ठीक है, और 9x plus में है और 20x minus में, तो माइनस हो जाएगा, 9 20 में से 9 जाएगा तो ये हो जाएगा 11x equal to 0। अब 11 से मल्टीप्लाई कर देंगे, सॉरी डिवाइड कर देंगे, तो ये इक्वेशन बन जाएगा। इक्वेशन मैं यहीं लिख देता हूँ, तो हो जाएगा 8y minus x equal to 0, ये इक्वेशन 2 हो गया। अब एलिमिनेशन मेथड से हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। इक्वेशन 1 2 बन गया, अब एलिमिनेट करते हैं। देखिए यहाँ माइनस में है तो इक्वेशन 1 प्लस 2, ठीक है, equation 1 x plus y equal to 9 minus x plus 8y equal to 0। अगर इसको प्लस करते हैं तो ये हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा प्लस, ये दोनों एलिमिनेट हो जाएगा। ये हो जाएगा प्लस 8 और प्लस वाई, ये हो जाएगा 9y equal to 9, तो y equal to 1। ठीक है, y का वैल्यू आपको पता चल गया।
अब चलिए x के वैल्यू निकाल लेते हैं। अब x के वैल्यू निकालेंगे तो y के वैल्यू किसमें पुट, इसमें पुट कर देते हैं, ठीक है। तो x plus y equal to 9, तो y की वैल्यू 1 है, तो x plus 1 equal to 9, तो x equal to 9 minus 1 equal to 8। तो x की वैल्यू पता चल गया 8 हो गया, x की वैल्यू पता चल गया 8, और y की वैल्यू कितना है 1 है। तो नंबर क्या होगा, यहाँ पे नंबर निकाल लेते हैं, जगह नहीं है, तो ये नंबर क्या है 10 y plus x, तो 10 इंटू y की वैल्यू कितना है 1 है, और x की वैल्यू कितना है 8 है, 10 into 1 10 plus 8 equal to 18। Number कितना होगा 18 होगा, ठीक है, समझ में आ गया आपको। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 देख लेते हैं एक बार। क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहे हैं, Meena went to a bank to withdraw 2000 rupees. She asked the cashier to give her 50 and 100 notes only. Meena got 25 notes in all. Find out the how many notes of 50 and 100 she received. मान लेते हैं 5 let's 50 rupees का जो रेट वो था x था, एंड 100 रुपीज का जो नोट है वो y है, is y, ठीक है, समझ में आ गया आपको। चलिए अब ये क्या कह रहे हैं क्वेश्चन से, मीना गॉट 25 नोट्स, मतलब 50 और 20 मिला के 25 नोट्स लाए, तो x plus y equal to 25, ये क्वेश्चन 1 ये दिया हुआ है। Meena got 25 notes in all, कि टोटल नोट्स कितने लाए 25 नोट्स, कितने कितना का 50 और 100 का, ठीक है। अब यहीं पे देखिए, यहाँ पे अब कह रहा है 50 का कितना नोट लाया और 100 का कितना नोट लाया, दो 50 और 100 का नोट कितना विड्रॉ किया, 2000 विड्रॉ किया। कितने 50 का किया, 50 का कितना किया x का, x value का, ठीक है, और 100 का y value का, इतने 100 का नोट्स दोनों मिला के लाया और कितना लाया 2000 रुपये निकाला, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, अगर इसको थोड़ा सा और ले चलते हैं तो ये हो जाएगा 50 से डिवाइड कर लेते हैं, 50 से डिवाइड करेंगे तो ये x हो जाएगा, ये 2y हो जाएगा, ठीक है, 15 चौका 200, 50 चौका 200, ये 40 हो जाएगा, ठीक है। ये इक्वेशन 2 हो जाएगा, ठीक है। अगर 50 से डिवाइड करेंगे तो ये 40 हो जाएगा आपको, ठीक है। इसको डिवाइड करके चेक करिए, जो 50 से डिवाइड कीजिए 50 हो गया 50, ये दो बार 50 गुनी 200, 50 40 2000, ठीक है। इक्वेशन 2 हो गया। अब चलिए इसको सॉल्व करते हैं, किससे, एलिमिनेशन मेथड से। तो देखिए यहाँ पे x plus y equal to 25, x plus 2y equal to 40, तो x x simple है, तो x x को हम कर लेते हैं इक्वेशन 1 माइनस 2, ठीक है। अब 1 माइनस 2 यहाँ कर लेते हैं, तो x plus y equal to 25 दिया हुआ है, x plus 2y equal to 40, यहाँ माइनस करते हैं, ठीक है, ये दोनों एलिमिनेट हो जाएगा। प्लस y minus 2y, ये होगा माइनस y, 25 minus 40 ये हो जाएगा 15 माइनस, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो गया, तो y की वैल्यू क्या आ गया, y equal to 15। 100 का नोट कितना है, 15 है, पता चल गया आपको, ठीक है। अब हम y के वैल्यू क्या करते हैं, पुट कर देते हैं, किसमें, इक्वेशन 1 में, चाहे 2 में कर दीजिए। Put the value of y in किसमें, इक्वेशन 1 में। तो x plus y equal to 25, तो वो x plus 15 equal to 25, तो x equal to कितना होगा, 25 माइनस 15, तो x equal to 10, तो x का वैल्यू आ गया 10, ठीक है। तो 50 का नोट कितने हैं, 10 हैं, और 100 का नोट कितने हैं, 15 है, ठीक है। आगे समझ आपको। चलिए फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, A leading library has a fixed charge for the first 3 days and an additional charge for each days thereafter. Sarita paid 27 rupees for a book kept for 7 days. Sarita कितने रुपीज पे किया, 27 रुपये पे किया 7 दिन के लिए रखने के बाद, ठीक है। While Suji paid 21 rupees for the book she kept the 5 days. सूजी ने 5 दिन के लिए रखा और उसको 21 रुपये करना पड़ा, ठीक है। तो find the fixed charge and the charge for each extra days, ठीक है। तो लेट्स कर देंगे यहाँ पे, लेट्स क्या लेट्स करना है, fixed charge for 3 days, Fixed charge for 3 days, ठीक है। फर्स्ट 3 डेज दिया हुआ है यहाँ पर, फर्स्ट 3 डेज का क्या चार्ज है, तो x है, ठीक है। एंड ईच डेज क्या है, each day extra days charge कितना है, y। 3 days का क्या है, फर्स्ट 3 डेज का चार्ज है, फिक्स चार्ज है x rupees, और नेक्स्ट एक्स्ट्रा डेज का जो चार्ज है वो y rupees है, ठीक है। तो आप हमको निकालना है x और y की वैल्यू निकालना है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, सरिता पेड 27 रुपीज, तो कितने 27 रुपीज पे किया for the book kept 7 days। इसने कितने दिन रखा, 7 डेज रखा, तो 3 डेज तो हो गया 3x, ठीक है। 3 डेज का हो गया x, तो x plus 4y, क्योंकि 7 दिन रखा है तो 3 दिन का तो पहले फिक्स चार्ज हो गया, तो 3x हो गया, मतलब x 3 days हो गया, या हो गया x, तो 4 3 दिन है और एक्स्ट्रा हर डे का क्या है y, एक दिन का है, तो कितने 3 दिन के लिए और 4 दिन का एक्स्ट्रा डाला है उसने, 4y हो जाएगा, तो 3 डेज और 4y, तो 3 डेज का x और 4 डे का y, कितना y, 4y, कितना पे किया 27 रुपीज, ठीक है। अब देखिए सरिता हो गया। अब यहाँ सूजी पे 21 कितना कितने दिन रखा है, 5 डेज, तो 3 डेज का तो है ही x, और 2 दिन का 2 डे का पे किया उसने, 3 2 5, 5 डेज को कितना पे किया 21, ठीक है। अब इक्वेशन 1 माइनस 2 कर दीजिए, ये तो क्वेश्चन हो गया। अब इसको सॉल्यूशन 1 माइनस 2 करेंगे तो यहाँ पे माइनस करके देख लेते हैं, x plus 4y is equal to 27, x minus 2 sorry plus 2y is equal to 21, ठीक है। अगर माइनस करेंगे तो ये माइनस, ये माइनस, ये माइनस, ये दोनों एलिमिनेट हो गया। 4y में से 2y जाएगा तो ये हो जाएगा 2y, ठीक है। 27 में से 21 जाएगा तो ये हो जाएगा 6, ठीक है। तो y का वैल्यू यहाँ निकल गया, y का वैल्यू क्या होगा, 2y is equal to 6, तो y is equal to 6/3 ये हो जाएगा, और 6/2 is equal to 3, तो y के वैल्यू पता चल गया 3। हर पर डे का कितने चार्ज हो रहे हैं, 3 रुपीज पर डे चार्ज हो रहा है। तो x के फिक्स 3 डेज का वैल्यू निकाल लेते हैं, तो x plus 4y is equal to 27 equation 1 से, ठीक है, तो x के वैल्यू कुछ नहीं है, x के x, y के वैल्यू क्या है 4 into 3 equal to 27, x is plus 12 equal to 27, 12 इस तरफ चला जाएगा तो 27 माइनस 12, ठीक है, तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा 27 में से 12 हो जाएगा, ये हो जाएगा 5 और 1 में से 1 गया तो ये होगा 15। तो फर्स्ट 3 डेज का जो फिक्स चार्ज है वो 15 रुपीज है। ठीक है, निकल गया। जो first fix charge for 3 days का है 15 रुपीज है और एक्स्ट्रा दिन का 3 रुपीज पर डे लग रहा है। ठीक है, समझ में आ गया? अगर समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करें। इस क्वेश्चन या पूरे क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स के थ्रू हमें बताएं, हम क्या आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन जरूर करेंगे। वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।